वेलकम टू ऑल, स्वागत है आप सभी का R S sir YouTube channel पे और हम आ चुके हैं अभी लाइव। जय हिंद, नमस्ते, वेलकम, सभी का स्वागत है दिल की गहराइयों से। सिलेक्शन बेच लेक्चर नंबर 135 और आज एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये चैप्टर बड़ा है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन कॉन्सेप्ट के साथ साथ न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। तो यहाँ से एक एक कॉन्सेप्ट को डिटेल से डिस्कस हम करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है। एक एक कॉन्सेप्ट क्लास का क्लास में एग्री करने के बाद में आगे बढ़ूंगा, याद होने के बाद में, क्लियर होने के बाद में आगे बढ़ूंगा। तो पूरे जोश के साथ में एक बार कमेंट सेशन में जय हिंद लिख दें। और मेरे शेर जो कहते हैं कि मेरी जब आवाज़ दिल से दिल तक पहुंच जाए अब तक, तो एक बार क्लास को शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि आपके शेयर और आपके सपोर्ट की बदौलत ही हम यहाँ पे इस लेवल पे साथ, इस एनर्जी के साथ में आके खड़े होते हैं। और अभी तो फरवरी स्टार्ट हुआ है, एनर्जी डबल होने वाला है फरवरी में, तो मार्च में फिर क्या होने वाला मैं पहले ही बता चुका हूँ कि भूत बनने वाले हैं। हम बनेंगे तो आपको बना के छोड़ेंगे, और अगर दोनों साइड से भूत बन गए तो इसके बाद में फिर तो एग्जाम का तो भूत बनाना ही बनाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आज का टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं, लेक्चर नंबर 135 आप देख रहे होंगे आपकी स्क्रीन पे। ये लेक्चर नंबर 135, ये हमारी क्लास की टाइमिंग, और ये आज का magnetic effect of electric current part 1 हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज के क्लास का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग होगा, धमाकेदार होगा। ये हमारी टीम, टीम आर एस सर, ये कह सकते हैं ये तीन चेहरे आपके सामने होते हैं, लेकिन जो बैक एंड में बाकी टेक्निकल टीम है, टाइपिंग वाले सर काम कर रहे हैं, उनका काम भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हमारा है, और उनके बिना हमारा ये काम पॉसिबल भी नहीं है। तो ये मत सोचना कि ये तीन ही त्रिमूर्ति यहाँ पे हैं, उनके बिना हम भी अधूरे हैं, तो उनका भी इंपॉर्टेंस है, वो भी टीम आर एस आर में काउंट होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर आप हमें अनअकैडमी भी फॉलो करना चाहते हैं तो ये मेरा प्रोफाइल अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, इस प्रोफाइल पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये हमारी स्पेशल क्लासेज है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, ये हमारी स्पेशल क्लास है। और जो सुबह क्लास होती है वो सुबह आठ बजे होती है, और जो शाम को क्लास होती है उस क्लास का टाइम हमने चेंज कर दिया है, वो क्लास आपका साढ़े आठ बजे रहेगा, आठ बजे नहीं रहेगा, साढ़े आठ बजे, क्योंकि अब शाम को आपकी मैराथन क्लासेस स्टार्ट हो गई है तो थोड़ा आपको बीच में गैप मिल जाए तो हमने थोड़ा उसको लेट कर दिया बेटा। ठीक है, चलो तो शाम वाली जो क्लास है बेटा वो साढ़े आठ बजे कर दी है, नोट कर लेना, शाम की क्लास साढ़े आठ बजे। ओके, चलो ये अगर कोई बच्चा अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना चाहता है तो बेटा ये कैटेगरी सेलेक्ट करें, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करिए, उसके बाद में थ्री मंथ, सिक्स मंथ या ट्वेल्व मंथ सेलेक्ट करें।
हमारा कोड यूज कर सकते हैं R S R live, then ten percent आपको ऑफ होगा और उसी प्राइस रेंज में बाकी सारे सब्जेक्ट भी आप देख सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है टीम आर एस सर, जहां पर आपको क्लासेस के अपडेट, कुछ भी अगर चेंजेज होता है तो उसका अपडेट आपको तुरंत टेलीग्राम पे हम दे देते हैं। आगे बढ़ते हैं, आज का टॉपिक हमारा magnetic effect of electric current, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, पूरा का पूरा दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े में उतार दूंगा। बस एक चीज, क्लास को फटाफट से एक बार शेयर करें, अपने दोस्तों के पास पहुंचा दें। चलो रेडी हैं सारे के सारे बच्चे, स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला कॉन्सेप्ट है, वैज्ञानिक का नाम था बेटा ऑर्स्टेड। ऑर्स्टेड इस दुनिया में आए, वो बड़े हुए, उसके बाद में उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है। वो एक्सपेरिमेंट क्या था, ऑर्स्टेड ने बोला कि अगर किसी कंडक्टिंग वायर में, ध्यान दीजिएगा, ऑर्स्टेड नाम का जो वैज्ञानिक, जैसा इसका नाम था वैसा इसका काम भी है, एक कंडक्टिंग वायर लिया और उस वायर में करंट फ्लो कर दिया। मैं स्टोरी के रूप में आपको याद करवा दूंगा, बिल्कुल मत घबराना। जब तक पॉइंट क्लियर नहीं होगा तुम्हारे दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े में स्कैन नहीं होगा, आगे नहीं बढ़ूंगा, ये गारंटी है मेरी। आपका एग्रीमेंट होगा उसके बाद में। ऑर्स्टेड ने एक करंट कैरिंग कंडक्टर लिया और उसमें करंट फ्लो कर दिया। करंट कैरिंग कंडक्टर लिया और उसमें करंट फ्लो कर दिया। एक चालक तार लिया और उसमें करंट फ्लो कर दिया। जैसे ही उसने करंट फ्लो किया और करंट फ्लो करने के बाद में वो कंपास, चुंबकीय सुई, मैग्नेटिक नीडल, उसको पास लेके आया तो कंपास चुंबकीय सुई में क्या आया, विक्षेप आया, डिफ्लेक्शन आया। ये वायर, इसमें करंट फ्लो हो रहा है और वो मैग्नेटिक नीडल जैसे पास में लेके आया उसमें डिफ्लेक्शन आ गया, उसमें विक्षेप आ गया, उसमें डिफ्लेक्शन आ गया, उसमें विक्षेप आ गया। और आपको एक बात पता होगी, चुंबकीय सुई में डिफ्लेक्शन कब आता है? चुंबकीय सुई में डिफ्लेक्शन कब आता है, विक्षेप कब आता है? जब कोई मैग्नेटिक फील्ड वहां पे प्रेजेंट हो। तो ऑर्स्टेड ने क्या कहा, तुरंत बोल दिया, बोला जब आपने इस चालक तार में धारा प्रवाहित की, जब मैं सुई को पास में लेके आया तो उसमें डिफ्लेक्शन आया। क्यों? क्योंकि इस चालक तार के चारों ओर क्या उत्पन्न हो गया है, इस करंट कैरिंग कंडक्टर के चारों ओर क्या जनरेट हो गया है। कमेंट बॉक्स में स्पैम हो जाना चाहिए। इस धारावाही चालक तार में धारा प्रवाहित करने से इसके चारों ओर क्या उत्पन्न हो गया है, मैग्नेटिक फील्ड है। और यहीं से शुरुआत हो गई करंट से मैग्नेट के फील्ड की डेफिनेशन का जो कंसेप्ट था वो। चालक तार में धारा प्रवाहित करने से उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। यह सबसे पहले भाई साहब ऑर्स्टेड ने बताया था।
डायग्राम देख रहे हैं आप, ये देखिए, ये एक करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसमें आई करंट फ्लो कर रहे हैं, और जैसे ही इसमें आई करंट फ्लो किया, इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं आपको दिख रही है। ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं उत्पन्न हो जाती है। मतलब अब इसके पास अगर कोई आप चुंबकीय सुई लेके आओगे, मैग्नेटिक नीडल लेके आओगे, कंपास लेके आओगे, तो उसमें क्या उत्पन्न हो जाएगा? डिफ्लेक्शन आ जाएगा। वो पास आ जाएगी या दूर चली जाएगी। और इसमें डिफ्लेक्शन कब आता है? जब कोई मैग्नेटिक फील्ड वहां पे प्रेजेंट हो। तो मेरे सोल्जर क्या कहने वाले हैं? मेरे सोल्जर ये कहने वाले हैं कि ओरस्टेड ने क्या बताया, एग्री करना, मैं आगे बढ़ूंगा, कि अगर किसी चालक तार में धारा प्रवाहित कर दी जाए तो उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है चालक में धारा प्रवाहित करने के कारण। ये बात अगर आपके दिल में पहुंची, दिमाग में पहुंची, तो आप मुझे एक बार कमेंट में एग्री करिए, मैं तुरंत आगे बढ़ जाऊंगा। ये ओरस्टेड ने बताया है और यहां से बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट आपका स्टार्ट होता है। यस सर, जल्दी बताइए, यहां तक एग्री है तो मैं तुरंत आगे बढ़ता हूं, जल्दी से एग्री करो बेटा। यहां पे करंट फ्लो करने से मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है, ये ओरस्टेड ने बताया। लेकिन एक नोट पॉइंट आ सकता है, एक नोट पॉइंट में आपको यहां पे नोट करवा सकता हूं अगर कोई सवाल बने तो। अगर मैं इसमें करंट जो फ्लो किया मैंने, करंट I, current I अगर मैं जीरो करता हूं तो बी मैग्नेटिक फील्ड तुरंत से जीरो हो जाएगा। बोले तो जब तक वायर में करंट है तब तक मैग्नेटिक फील्ड है। अगर करंट जीरो किया, गलती से भी करंट जीरो किया, तो मैग्नेटिक फील्ड तुरंत से जीरो हो जाएगा। मतलब रीजन क्लियर है कि वायर में करंट फ्लो होगा तो मैग्नेटिक फील्ड आएगा, करंट नहीं तो मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं। ये नोट पॉइंट आप अपने नोट्स में साइड में जरूर से लिख लेना बेटा। यस सर, क्लियर है। सभी बच्चे एक बार फुल जोश के साथ में एग्री करें। यस सर, अपनी आर्मी फरवरी स्टार्ट हो गई है, 50 से 55 दिन बचे हैं बेटा। जोश मैंने कहा फरवरी में हमारा अलग लेवल पे देखने को मिलेगा आपको, तो आप उससे आगे मिलने चाहिए हमें दो कदम, समझ रहे हैं बात? यस, तो देखिए अब मैं आगे बढ़ता हूं अगले वाले पॉइंट पे। ये तो मैंने बता ही दिया आपको, ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर करवा दिया मैंने। ये आपका, ये देखो नोट पॉइंट आपका, चालक तार में चुंबकीय क्षेत्र जब तक ही विद्यमान रहता है, ये यार इसमें एक मिनट, एक मिनट बेटा, एक मिनट, मैंने एक इमेज डाला था वो कहाँ गया? हम्म। एक मिनट अभी देखिए। और स्टेट लो, चलो कोई बात नहीं, वो पता नहीं एक फाइल मिसिंग हो गई इसकी। हम्म, और स्टेट लो हो गया, ये, ये नोट मैंने डलवा दिया आपको, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, एक फाइल मिसिंग हो गया इसका। ये नोट डालिए बेटा, देखिए सभी बच्चे एक बार मैंने क्या बोला, अगर करंट आपका जब तक करंट है तब तक मैग्नेटिक फील्ड है, अगर करंट नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं है, ठीक है। करंट नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं है, ठीक है, करंट नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं है बेटा। चलो अब आ जाओ बेटा, उसके बाद में जैसे ही भाई साहब ओर्स्टेड गुजरे, ओर्स्टेड गुजरे और उनके चाहने वालों में से एक कोई एक बायो सावर्ट, कुछ बुक्स में मिलेगा बियो सावर्ट, बियो बायो सावर्ट सावर्थ, ये दो वैज्ञानिक आ गए मैदान में और उन्होंने क्या बोला, बोला ओर्स्टेड भैया, बोला हाँ जी, बोला आपने मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बताया, उसका फॉर्मूला तो नहीं दिया, आपने इतना बताया कि वायर में करंट फ्लो करने से मैग्नेटिक फील्ड आता है उसके चारों ओर, ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड बताएगा कौन? तो बोला साहब मेरे बस की बात नहीं है। बोला हम बता दें? बोला बता दो। तो इन दोनों ने मिलके एक फॉर्मूला दिया। उन्होंने एक करंट कैरिंग कंडक्टर लिया, इसमें उन्होंने I current flow कर दिया और उस चालक तार से आर दूरी पर एक बिंदु पी लिया थीटा एंगल पे, और फिर इन्होंने कहा एक अल्पांश ले लिया बेटा, जिसकी लंबाई बेटा डीएल है, डीएल लंबाई का अल्पांश है। फिर उन्होंने क्या कहा, कि भाई साहब इस वायर में करंट फ्लो करने से इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। बोला जी हाँ। बोला उसका फॉर्मूला क्या है, निकालोगे कैसे, फॉर्मूला आएगा क्या? उस फॉर्मूले की बात अपन यहाँ पे कर रहे हैं। वो फॉर्मूला यहाँ पे बायो सावर्ट ने दिया। मेरे सोल्जर तुम कमेंट में कमेंट कर सकते हो मेरे लिखने से पहले, अगर आता है तो एक सुकून मिलेगा अलग ही लेवल का। बोला हाँ यार मैंने लिख दिया है। तो जो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होने वाला था डीबी, वो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ formula K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर. आप इसको जैसे आपने बोर्ड में तैयार किया था वैसे अलग अलग लिख लो, DB proportionally I, DB proportionally DL, DB proportionally sine theta, DP proportionally one upon R square. फिर सबको मिलाओ, फिर प्रपोजनली साइन हटाओ, फिर के लगाओ, तो डीबी बराबर K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर. मैंने तो पूरा शिकार एक ही तीर में कर दिया है, क्योंकि हमारे को उससे कोई मतलब नहीं है। हमें अगर न्यूमेरिकल मिलेगा तो इस फॉर्मूले पे मिलेगा, और एक क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व भी करवा चुका हूँ, एक न्यूमेरिकल मैं आपसे सॉल्व भी करवा चुका हूँ कि बायो सावर्ट के नियम के अनुसार किसी चालक तार में धारा प्रवाहित करने पे maximum magnetic field, maximum magnetic field के लिए एंगल कितना होगा। कमेंट करो, बता चुका हूं मैं वो फॉर्मूला, एंगल कितना होगा बिंदु पी का इस चालक तार से जो बनाया जाएगा। मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड के लिए जो एंगल बनाया जाएगा वो कितना होगा। ये सवाल हम प्रैक्टिस कर चुके हैं मॉर्निंग वाली क्लास में। बताइए जरा, स्पैम हो जाए कमेंट, बस ऐसा ही सवाल बनेगा। और वो एंगल होगा बेटा, थीटा यहाँ पे हो जाएगा 90, थीटा यहाँ पे हो जाएगा 90 साइन 90, थीटा यहाँ पे हो जाएगा बेटा आपका साइन 90, और साइन 90 का वैल्यू कितना हो जाएगा एक। तो ये कॉन्सेप्ट आपका बनने वाला बहुत ही जबरदस्त। क्या कहते हो, क्या कहते हो, बहुत जबरदस्त बेटा, क्या कहते हो, जल्दी बताइए बेटा। ओके, ये बायो सावर्ट का नियम formula K I D L sine theta बटा R square, K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर, याद है बेटा सभी बच्चों को? K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर सभी बच्चों को याद है बेटा? K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर सभी बच्चों को याद है? यहां से किसी बच्चे का कोई डाउट? क्या बात है। <coughs> अगर डाउट है तो उसको मैं कहाँ लिख सकता हूँ? मैं ये यहाँ पे लिख सकता हूँ। यस, मैं उसको यहाँ पे लिख सकता हूँ। जी हाँ, हम उसको यहाँ पे पुट कर सकते हैं। बेटा के क्या था? कांस्टेंट। के का वैल्यू क्या पुट कर सकते हैं बेटा हम? के का वैल्यू पुट कर सकते हैं mu naught upon four pi. कोई बेटा मुझे इसका न्यूमेरिक वैल्यू बताएगा? टेन की पावर माइनस का सेवन। डायरेक्ट वैल्यू अपन पुट कर सकते हैं टेन की पावर माइनस सेवन न्यूमेरिकल में mu naught upon four pi. यहाँ पे म्यू नोट क्या है, एक बात और लिखना चाहूंगा मैं आपके नोट्स में। म्यू नोट बेटा एयर या वैक्यूम की परमिटिविटी है, परमिटिविटी है यानी चुंबकनशीलता है, आपेक्षिक चुंबकनशीलता। आगे बात करूंगा मैं म्यू आर के रूप में लिखूंगा। इसका वैल्यू कितना होता है? Mu naught, sorry mu naught बराबर फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस का सेवन। ये आपका वैल्यू हो जाएगा कि हमारे को मतलब केवल इस वैल्यू से है, हमारे को वैल्यू जो मतलब है न्यूमेरिकल में वो इससे है बेटा। Mu naught upon four pi बराबर ये वैल्यू पुट करेंगे न्यूमेरिकल में डायरेक्ट यहाँ पे टेन की पावर माइनस सेवन, बाकी का वैल्यू पुट कर देंगे और वैल्यू पुट कर देंगे, सॉल्यूशन आपके सामने होगा। बहुत चुंबकनशीलता जीरो डिग्री हो तो, एक बच्चे का बहुत बड़ा सवाल आया है, सर जीरो डिग्री हो तो, जीरो डिग्री होगा तो बिंदु पी कहाँ पे आएगा? चालक तार पे, और यहाँ पे साइन जीरो का वैल्यू जीरो, यानी अगर वायर के ऊपर बिंदु पी आपका आ गया तो वहां पे कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा। इस बात को हम थोड़ा सा आगे प्रूव करके आपको देंगे, थोड़ा सा आगे प्रूव करके देंगे आगे। आप बहुत बेहतरीन लेवल पे, अभी तो शुरुआत है, जब जहर यहाँ पे घुलेगा, यहाँ पे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे देखना क्या टॉप लेवल के क्वेश्चन डायरेक्ट उड़ाएंगे हम। टोटल जहर सवाल यहाँ से बढ़ते हैं एग्जाम में डायरेक्ट है, तो वो डाउट आपका यहाँ पे क्लियर होगा। बाकी यहाँ पर भी आप याद रख सकते हैं, थीटा बराबर जीरो रखेंगे, साइन जीरो, साइन जीरो का वैल्यू जीरो, यानी बिंदु पी अगर उस कंडक्टिंग वायर पे आ गया तो कोई मैग्नेटिक फील्ड वहां पे उत्पन्न नहीं होगा चालक तार के ऊपर। ये वैल्यू क्लियर है, न्यूमेरिकल में काम में आएगा, बाकी दुनिया जाए बाहर में, कोई मतलब नहीं है हमारे को, ठीक है। लाइक बटन पे कंजूसी है, एक हजार प्लस बच्चे लाइव हैं और लाइक में कंजूसी आ रही है, कोई बात नहीं है। अब आ जाओ बेटा एक नोट पॉइंट और very very most important question आपका, very very most important question. सबसे पहले आपको ओर्स्टेड का फॉर्मूला पता होना चाहिए, K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर मैंने याद करवाया। अब आप इसको क्या कर सकते हैं, अब आप इसको वेक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं। मैं वेक्टर फॉर्म में आपको लिखने का तरीका बताऊंगा बेटा। आपको पहले जनरल फॉर्मूला लिखना चाहिए, डी बी बराबर K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर।
अब एक चीज तो क्लियर हो गई कि वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो साइन थीटा हटेगा तो क्रॉस आएगा। यस, और वही आपको ध्यान रखने वाली बात है, वही आत्मा बसेगी इस फॉर्मूले में। एग्जाम में वेक्टर फॉर्म आ सकता है, एग्जाम में वेक्टर फॉर्म आ सकता है बेटा, याद रखना। डीबी वेक्टर बराबर के आई अपॉन में मैं यहां पे लिख देता हूं आर क्यूब, और यहां पे लिखूंगा मैं D L vector cross R vector. Sir ji फड़फड़ा गए हम तो, आर स्क्वायर था आर क्यूब का ही कर दिया, एक आर से ऊपर मल्टीप्लाई किया, एक आर से एक आर वापस काट दो, आर स्क्वायर हो जाएगा। और ये क्रॉस प्रोडक्ट हटाओगे तो यहाँ पे साइन थीटा आएगा। मैं हटा के बताऊं आपको, चलो हटाता हूं एक बार, के आई और ये डी एल आर और क्रॉस हटाया तो साइन थीटा, और नीचे में क्या आ गया बेटा आर क्यूब, एक आर से एक आर को काट दो, क्या बचेगा बेटा K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर। क्या वही फॉर्मूला है? ये वेक्टर फॉर्म में लिखने का इसका कॉन्सेप्ट है जो आपको याद रखना, very very most important concept आपका यहां से गलत नहीं होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसका वेक्टर फॉर्म बायो सावर्ट के लॉ का एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है, बहुत ही यूनिक सवाल आपका यहां से बनता है। बताओ क्लियर है बेटा सभी बच्चों का? सभी बच्चों को कॉन्सेप्ट मैंने कहा था एग्रीमेंट लेके आगे बढ़ूंगा मैं आपका, जल्दी से एग्री करें ताकि हम आगे बढ़ें। बायो सावर्ट के नियम का general formula K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर, के का value numeric value, mu naught का वैल्यू, वेक्टर फॉर्म इसका, और मेरे सारे सोल्जर के दिल दिमाग में बस जाना चाहिए। क्लियर बेटा? अब भाई साहब ओर्स्टेड ने बताया कि चालक तार में धारा प्रवाहित करने से मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है, और बायो सावर्ट ने उसका फॉर्मूला दे दिया। बायो सावर्ट ने उसका क्या दे दिया? फॉर्मूला दे दिया। मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, ओर्स्टेड ने बताया, फॉर्मूला बायो सावर्ट ने दिया। उसके बाद में भैया मैग्नीट्यूड भी आ गया, अब इसका डायरेक्शन भी बता दो, अब इसकी दिशा भी बता दो। तो अब आता है इंटरेस्टिंग, मैं स्टोरी बना के बता रहा हूं आपको, एक एक बात लिंक कर रहा हूं, पूरा चैप्टर स्टोरी में खत्म कर देंगे, पूरा मूवी बना देंगे इसका बढ़िया वाला। तो ओर्स्टेड ने मैग्नेटिक फील्ड का कॉन्सेप्ट दिया, बायो सावर्ट ने मैग्नीट्यूड दिया, अब बारी है डायरेक्शन निकालने की। तो डायरेक्शन के लिए हम आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए।
चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करना, मैग्नेटिक फील्ड का direction, direction of magnetic field है। और बड़ा यूनिक सवाल है, जरा गौर से देखना। इस डिजिटल पेन का आपको एरो दिख रहा है बेटा ऊपर की तरफ, ये एरो इसका नोक है। अगर किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को, ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को राइट हैंड में, दाहिने हाथ में इस प्रकार से पकड़ें, राइट हैंड में इस प्रकार से पकड़ें कि अंगूठा धारा की दिशा में हो, अंगूठा कहाँ हो, धारा की दिशा में हो, अंगूठा धारा की दिशा में हो, तो मुड़ी हुई अंगुलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगी। अगर थंब करंट के डायरेक्शन में हो तो अंगूठा, सॉरी, अंगुलियां, मुड़ी हुई अंगुलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगी। देखो ऐसे, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये मैग्नेट इधर, इधर से जा रही है अंगुलियां अंदर, ये घूम के ये वापस आगे, अंगूठा कहाँ है, धारा की दिशा में। सर अगर ये करंट इधर जाए तो बिल्कुल राइट हैंड लो, अंगूठा करंट के डायरेक्शन में, ये लो अंगूठा, ये लो, अंगुलियां इधर से अंदर जा रही है और ऊपर से बाहर आ रही है। सर नीचे जाए तो राइट हैंड अंगूठा धारा की दिशा में, देखो अंगूठा कहाँ है, नीचे, ये अंगुलियां इधर से अंदर गई और ये पकड़ा और ये वापस बाहर आ गई, ऐसे अंगूठा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। ये चीज मैं इतना गौर से क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इसके बिना आगे कोई डायरेक्शन तुम निकाल ही नहीं पाओगे, पूरा खिचड़ी बन जाएगा और वो भी खाने लायक नहीं होगा। ध्यान दीजिए इस बात को। तो कॉन्सेप्ट क्या है कि अगर अपन किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को राइट हैंड में इस प्रकार से पकड़ें कि थंब करंट की डायरेक्शन में हो, तो जो आपके फिंगर है, जो कर्ल फिंगर है, मुड़ी हुई अंगुलियां हैं, वो किसको बताएगा, मैग्नेटिक फील्ड को बताएगा, चुंबकीय क्षेत्र को बताएगा। अब मैं एग्जाम्पल तुरंत आपसे पूछूंगा क्योंकि एग्जाम में सवाल आया हुआ है, जल्दी से बताना बेटा। ये वायर है मेरे पास और ये बिंदु पी आपका, इस बिंदु पी पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताओ। और मैं डायरेक्शन का कॉन्सेप्ट क्या पूछ रहा हूं, अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, अगर इनसाइड है, अंदर की तरफ है तो क्रॉस, और अगर आउटसाइड है तो बेटा डॉट। अगर आउटसाइड है तो डॉट लगा देंगे, और अगर इनसाइड में है तो क्रॉस लगा देंगे। इनसाइड क्रॉस आउटसाइड, ये इनसाइड है बेटा और ये आउटसाइड है, ठीक है, आउटसाइड डॉट। तो अब इनसाइड आउटसाइड का कॉन्सेप्ट भी दे दूं। अगर दाहिने हाथ में पकड़ोगे, इधर से अंगुलियां अंदर जा रही है, अंगूठा ऊपर की तरफ है, अंगुली अंदर जा रही है, तो इस वायर के इस तरफ कोई भी बिंदु ले लो, वहां पे मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड में होगा, इधर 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 इधर।
इनसाइड में। अब इस वायर के इस तरफ, ये देखो अंगुलियां अंदर गई, अब इस तरफ, इस वायर के इस तरफ अंगुलियां मेरी, ये अंगुलियां, ये अंगुलियां, ये मेरी तरफ वापस आ रही है, देखो गई अंदर और ये मेरी तरफ वापस आ रही है। तो इस वायर के इस तरफ जो भी डायरेक्ट, जो भी पॉइंट है उस पर मैग्नेटिक फील्ड आउटसाइड में होगा। तो आप मुझे इस बिंदु पी पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताओ कमेंट में। मैं चार पांच सवाल पूछूंगा यहां से। इन्वर्टेड, डॉट या क्रॉस, डॉट या क्रॉस, इनसाइड में, इनसाइड के लिए क्रॉस, बिंदु पी पर मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड में होगा, क्रॉस बनेगा। चलो आगे आ जाओ। अब घुलेगा जहर तो करंट I का डायरेक्शन, ये एग्जाम का सवाल है बेटा। ए बी, इस वायर के ए बी सी डी और ई, इस वायर के ए बी सिरे के द्वारा magnetic field, only A B, A B के द्वारा बनने वाला मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा? ओनली ए बी, जल्दी बताओ किस डायरेक्शन में होगा ए बी, बताओ किस डायरेक्शन में होगा? बहुत जहरीला सवाल है, एग्जाम का सवाल है। जीरो। अरे बायो सावर्ट का नियम लगा मेरे शेर, भूल गया क्या मैंने क्या बोला था? बहुत तगड़ा वाला कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊंगा। देख बेटा, ये वायर को आगे बढ़ा, ये वायर आगे जाएगा तो ये तो उसी के ऊपर आ गया। और मैंने बायो सावर्ट के लो में क्या बताया था कि अगर बिंदु पी वायर पे आ गया थीटा जीरो डिग्री तो मैग्नेटिक फील्ड भी जीरो हो जाएगा। मेरे शेर कंफ्यूज करने के लिए डायग्राम दिया था मैंने, ऐसा डायग्राम मैंने ऐसे दिया था। बताओ क्लियर है क्या? मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे आपका जीरो, कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा, कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा। चलो अब इस, इस वायर के कारण मैग्नेटिक फील्ड पूछूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटा सा हिंट दूंगा, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट दूंगा। स्ट्रेट वायर के लिए मैग्नेटिक फील्ड निकालने का कॉन्सेप्ट आपने देख लिया। अगर वायर कोई लूप हो तो, अगर वायर कोई क्या हो, कोई लूप हो तो, अगर लूप के रूप में वायर बनता हो, मतलब ऐसे वायर लूप के रूप में हो, देख रहे हैं आप, ये लूप दिख रहा है आपको, ये, ये अगर ऐसे लूप बन रहा हो तो ये तो स्ट्रेट वायर नहीं है, लूप बन गया। सब कुछ बदल के रख दो कॉन्सेप्ट में। देखिए जरा, अगर अपन यहाँ पे राइट हैंड थंब रूल लगाएंगे लेकिन सर्कुलर करंट के लिए, वृत्तीय धाराओं के लिए, तो बेटा देखिए पिछली बार अंगूठा धारा की दिशा में था, मुड़ी हुई अंगुलियाँ चुंबकीय क्षेत्र बता रहा था। उल्टा कर ले बेटा, अंगुलियाँ धारा की दिशा में तो अंगूठा मैग्नेटिक फ़ील्ड को बता देगा। जस्ट उल्टा कर ले शेर, काम हो जाएगा तेरा। जस्ट उल्टा। इस बार अंगुलियाँ करंट है, ऐसे मुड़ी हुई करंट है, सर्कल में अंगुलियों को घुमा लो ऐसे, अंगुलियाँ करंट को बताएगी, फिंगर करंट है, then thumb magnetic field. करके देखते हैं जरा। देखिए बेटा, ये एक वायर नज़र आता है बेटा आपको इस तरीके से, तो इस वायर में अंगुलियाँ ऐसे देखो, ऐसे ऐसे जा रहा है ये वायर। मैं आपको डायग्राम को इसमें ठीक से नहीं दिख रहा, मैं इधर बना के बताता हूं आपको। ये देखो बेटा, ये वायर में करंट ऐसे क्लॉकवाइज ऐसे घूम रहा है, तो बताओ इसमें मैग्नेटिक फ़ील्ड कैसे होगा, अंदर की तरफ़ होगा या बाहर की तरफ़ होगा? जरा घुमा के देखो अंगुलियाँ, अंगुलियाँ मैग्नेटिक सॉरी अंगुलियाँ करंट की दिशा में, अंगूठा कहाँ जा रहा है? अंदर, क्रॉस का चिन्ह होगा। अगर मैं यहाँ पे ऐसे कर दूँ बेटा एंटी क्लॉकवाइज करंट, तो अंगुलियाँ ऐसे ऐसे, अंगूठा कहाँ है? बाहर की तरफ़, तो मैग्नेटिक फ़ील्ड डॉट के रूप में आएगा बाहर की तरफ़। इसमें क्या हो रहा है, ये ये सर्कल ऐसे है, ऐसे ऐसे बोर्ड पे नहीं है, ये ऐसे है, तो इसमें अंगुलियाँ क्या जा रही है, ऐसे जा रही है, ऐसे अंगुलियाँ, देखो करंट का डायरेक्शन ऐसे ऐसे, तो अंगूठा इस तरफ़ है, ये देखो अंगूठा का डायरेक्शन मैग्नेटिक फ़ील्ड है। तो बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा? क्लियर कॉन्सेप्ट याद हो गया? अब मेरा सवाल आपसे फिर से वही सवाल बनाऊँगा, ये ए, ये बी, ये सी, ये डी और ये ई, करंट I flow कर रहे हैं, तो वायर के बी सी डी भाग द्वारा सेंटर पे उत्पन्न होने वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड, सेंटर ओ पे उत्पन्न होने वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड का डायरेक्शन क्या होगा? डायरेक्शन पूछ रहा हूं, मैग्नीट्यूड नहीं पूछूँगा। डायरेक्शन बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ फटाफट। थोड़ा सा समझदारी के लिए इशारा काफी है, एरो लगा देता हूं। जल्दी बताओ बेटा, जल्दी बताओ, फास्ट। क्रॉस या डॉट, इनसाइड या आउटसाइड? मेरे शेरों ने कमेंट स्पैम कर दिया और लाइक बटन पे भी जम के बरस रहे हैं, वाह क्या बात है। ये अंगुलियाँ घुमा दो बेटा ऐसे, अंगूठा अंदर की तरफ़ है, मैग्नेटिक फ़ील्ड इनवर्ड डायरेक्शन में होगा। ये डायरेक्शन समझ लेना, इसके बिना आगे कुछ नहीं होगा, याद रखना, ठीक है। चलें आगे, शाबाश, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलो बेटा आगे आ जाओ। एम्पियर का नियम, ये आजकल के जैसे नाम होते थे, वैज्ञानिकों के भी वैसे ही नाम थे। कभी कभी तो अफसोस होता है कि अगर मान लो पहले के जमाने में जैसे ऐसे नाम होता, भाई जैसे कोई नाम किसी बच्चे का जैसे अपने बोल दिया श्याम सुंदर, श्याम भी है और सुंदर भी है, किसी का नाम है श्याम सुंदर, और उसने करंट का आविष्कार कर दिया, करंट के बारे में बता दिया, तो भाई जब उसने करंट के बारे में बता दिया तो फिर उसके हिसाब से उसकी याद में उसका जो यूनिट है वो उसके नाम से ही दिया जाएगा। जैसे करंट का यूनिट एम्पियर, एम्पियर ने बताया था, एम्पियर ने दे दिया नाम। तो अगर श्याम सुंदर करंट का आविष्कार कर देता तो उसका यूनिट क्या होता? बड़ा अफसोस हो रहा है, है? मतलब कितना आसान होता अपने लिए याद करना, है कि नहीं? श्याम सुंदर करंट का यूनिट बोला श्याम सुंदर है। तो ये यहाँ पे एम्पियर का लो यानी वैज्ञानिक एम्पियर ने दिया था, तो उसी के नाम पे फिर उसको बोल दिया कि एम्पियर का लो। अगर श्याम सुंदर देता तो हम कहते कि तो श्याम सुंदर का लो है, <laughs> ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को जरा श्याम सुंदर ने क्या है, एम्पियर ने जो कॉन्सेप्ट दिया इसको समझते हैं। बेटा एक क्लोज सरफेस लो, एक क्लोज सरफेस लो, और उस क्लोज सरफेस से कितने सारे करंट गुजर रहे हैं, कितने सारे उसमें से करंट गुजर रहे हैं, I one, I two, I three, I four. वैज्ञानिक ओरस्टेड ने बताया, सॉरी वैज्ञानिक एम्पियर ने बताया कि किसी क्लोज सरफेस से, किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाले चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का, चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन कह सकते हैं, लीनियर इंटीग्रल जिसको अपन कह सकते हैं। किसी क्लोज सरफेस से जितना भी चुंबकीय क्षेत्र गुजरता है, चुंबकीय क्षेत्र पर गुजरता है, उसका रेखीय समाकलन, यानी ये कह सकते हैं, आपने पहले भी पढ़ा होगा ये, अगर मैं कहूं close integral B vector dot D L vector, चुंबकीय क्षेत्र का लीनियर इंटीग्रल रेखीय समाकलन उस क्लोज सरफेस में गुजरने वाली टोटल करंट, टोटल करंट यानी सिग्मा आई और म्यू नॉट के गुणनफल के बराबर होता है। अब आप अगर बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं तो जो मैं थ्योरी बोल रहा हूं वो आपको एग्जाम में लिखनी पड़ेगी, लेकिन अपने ऐसा तो तैयारी करने की जरूरत है ही नहीं। हमने क्या बोला, फिर से सुनिएगा, कि किसी क्लोज सरफेस से गुजरने वाले मैग्नेटिक फील्ड का लीनियर इंटीग्रल यानी रेखीय समाकलन, लीनियर इंटीग्रल यानी रेखीय समाकलन उस बंद पृष्ठ से गुजरने वाले टोटल करंट यानी सिग्मा आई और म्यू नॉट का मल्टीप्लाई म्यू नॉट का गुणनफल के बराबर होता है। यही है एम्पियर का नियम। बेटा न्यूमेरिकल वगैरह में ये लोग काम में आता है, लेकिन चांसेस ये मान लो कि एक परसेंट है कि इससे कोई न्यूमेरिकल आपसे पूछ ले।
एम्पियर के लो से न्यूमेरिकल आपको पूछ ले, ऐसा नहीं है। वो मैक्सवेल ने एक एम्पियर का नियम दिया था ना, संशोधित नियम, वो यही तो था, लिख के बताता हूं आपको। मैक्सवेल ने इसका मॉडिफिकेशन किया था, वो क्या था? Close integral B vector dot D L vector बराबर म्यू नोट, उसने सिग्मा आई की जगह क्या लिखा था? I C plus I D. देखना जरा, close integral B vector dot D L vector बराबर म्यू नोट आई सी तो कंडक्टिंग करंट था, I D displacement current है, epsilon naught D phi E upon D T. कुछ याद आया? अभी लास्ट में बताया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वाले चैप्टर में, यही तो था एम्पियर मैक्सवेल का नियम, ये इसी को मॉडिफाई किया था उसने। तो मेरे हिसाब से एम्पियर का नियम आपको डायरेक्ट याद रखना है। अगर आपको नियम पूछता है तो आपको लिख देना है। न्यूमेरिकल आने के चांसेस एक परसेंट होते हैं, न्यूमेरिकल इसका बहुत ही कम, न के बराबर बनता है, ये मान लो कि बनता ही नहीं है बेटा, ये मान लो कि बनता ही नहीं है बेटा, ठीक है। चलो आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं इंटरेस्टिंग पॉइंट पे आ जाओ। वृत्तीय धारा की, ओ हो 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 हो, विभिन्न स्थितियों में केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, केंद्र पर, ओहो सेंटर ओ पे, केंद्र ओ पे, सेंटर ओ पे आपका करंट, जो करंट कैरिंग कंडक्टर है, सर्कल में है, लूप में है, उसके सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड है। और अब देखना वो सवाल आपके स्क्रीन पे होंगे तो मजेदार क्या कॉन्सेप्ट बनेंगे, क्या जहरीले सवाल बनेंगे। पहला पॉइंट है बेटा, पहला पॉइंट दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े में उतारो, कंडीशन, फिगर और उसका मैग्नेटिक फील्ड है। टॉप लेवल का क्वेश्चन एज इट इज मिलेगा। पहला सवाल है, आपने कोई आर्क काट दिया, कोई चाप आपने काट दिया और वह सेंटर पे एंगल बनाता है थीटा, ये वाला एंगल थीटा, और जो आपका सर्कल है उसका रेडियस है बेटा स्मॉल are, और उसमें करंट क्या फ्लो कर रहा है, आई। अब आपको ये तो पता है कि अगर किसी वायर में करंट फ्लो करेंगे, अगर किसी वायर में करंट फ्लो करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड तो आएगा, और वो मैग्नेटिक फील्ड हमें कहाँ निकालना है, वो मैग्नेटिक फील्ड निकालना है इसके सेंटर पे, इसके केंद्र पे, ठीक है। <laughs> गुरुदेव फेफड़े में स्कैन हो जाए, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े सब, बस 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 बस। <laughs> देखो यहां पे थीटा एंगल पे इसको रखा गया, सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला बना बनाया फॉर्मूला आपको पुट करना है। जो कॉन्सेप्ट हमने बायो सावर्ट के नियम में लिया था, उसमें जो हमने कांस्टेंट कांस्टेंट लिया था वो स्ट्रेट वायर के लिए था, K I D L sine theta बटा आर स्क्वायर। मैं फिर से बोलूंगा बेटा, बी बराबर मैं के का वैल्यू रख देता हूँ mu naught upon four pi into, याद रखना बेटा आई इंटू थीटा बटा आर।
यहाँ से न्यूमेरिकल आने के चांसेस पूरे पूरे हैं, मैक्सिमम मैक्सिमम चांस है, या तो ये फॉर्मूला पूछ ले या न्यूमेरिकल पूछ ले। इसका वैल्यू शॉर्ट में क्या रख देंगे बेटा, डायरेक्ट टेन के power minus seven I current देगा, एंगल थीटा देगा, बट्टे में आर, खत्म मामला। थीटा का वैल्यू पाई के रूप में <coughs> पुट करके सॉल्व करने वाली गलती मत करना, इसका एग्जैक्ट वैल्यू ये यूज करना और फिर इसको सॉल्व करना है। ये रटा रटाया फॉर्मूला है। अगर कोई आर्क है, जैसे मान लो 60 डिग्री का एंगल बन गया और करंट 2 एम्पियर प्रवाहित हो रहा है, तो सॉल्व करो बेटा, और रेडियस मान लो 2 मीटर है, तो बेटा बी बराबर क्या हो जाएगा, टेन की पावर माइनस सेवन, दो एम्पियर का करंट है, थीटा 60 डिग्री बन रहा है और आर का वैल्यू कितना आ गया दो, दो से दो कट गया, ये हो गया बेटा sixty into ten to the power minus का सेवन। बस ऐसे सॉल्व करना है। किसी बच्चे का डाउट, अब ये फॉर्मूला आपको वही सीधी सी बात है रट्टा मारना पड़ेगा, इस फॉर्मूले को याद रखना पड़ेगा आपको हर हाल में। अगर किसी आर्क के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड पूछता है तो बहुत ही बढ़िया सवाल है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं दूसरी कंडीशन पे। अभी जो एंगल बन रहा था वो चाप के द्वारा बनाया जा रहा था, अब एंगल ये वाला एंगल नहीं है, अब एंगल ये वाला दिया अगर आपको एग्जाम में, मेकअप देखो आप, केवल मेकअप बोल रहा हूं, ये वाला एंगल दिया तो ये फॉर्मूला काम में लेंगे। अगर एंगल आर्क के अंदर वाला नहीं दे, अगर एंगल आपको आर्क के बाहर वाला दे तो क्या आपको चेंज करना है। बेटा ये बात बताओ मुझे, टोटल एंगल कितना पड़ता है, 360। अगर 360 में ये एंगल अगर थीटा है तो बताओ ये कितना बच गया, 360 माइनस थीटा। अगर किसी बच्चे को ऐतराज हो तो मुझे बताओ, और अगर मेरे फॉर्मूले में किसी बच्चे को ऐतराज हो तो वो भी बताओ। हो गया काम, mu naught upon four pi I into theta, पिछला फॉर्मूला देखना जरा, आई इंटू थीटा ये बताया था मैंने, आई इंटू थीटा, यहाँ पे देखिए आई इंटू थीटा। अब आप इसमें आ जाओ आई इंटू थीटा, अब आप इसमें आ जाओ आई इंटू थीटा की जगह क्या बेटा, टू पाई माइनस थीटा बट्टे में आर, क्योंकि इस बार ये जो एंगल बन रहा है टू पाई यानी 360 माइनस थीटा बटा आर बन रहा है। रट्टा मारने की जरूरत है क्या अलग से, रट्टा मारने की जरूरत है क्या? क्लियर है बेटा, क्लियर है? जल्दी बताइए, आगे बढ़े। चलो बेटा चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस पे आ जाओ। अरे वारे मेरे शेरो, ये हुई ना बात। Point number four, point number third, अगर बेटा आपका सेमी सर्कुलर आर्क हो, सेमी सर्कुलर अगर आर्क हो तो क्या होगा, सेमी सर्कुलर आर्क हो तो क्या होगा, जल्दी बताइए बेटा।
जल्दी बताइए, सेमी सर्कुलर आर्क हो तो जल्दी बताइए फटाफट से। अरे याद अलग से नहीं करना, वही फॉर्मूला बनाओ जल्दी, बनाने का मौका दिया मैंने। बी बराबर आपका mu naught upon four pi into I into theta. अरे भाई बता दे यार, एंगल पाई बनेगा यार, है ना। तो ये लो पाई बटे में आर, खत्म बात। बनाना सीखना है फॉर्मूला बस बेटा, जिंदाबाद है ये फॉर्मूला तेरा, बस लपेट ले बेटा इसको, पूरा का पूरा लपेट देंगे, ये भी उसी से होगा, ये भी उसी से होगा। पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। बताओ कोई डाउट हो तो किसी बच्चे को है, किसी बच्चे को डाउट? अरे अलग से कुछ करना है मेरे शेर, नहीं करना। और अब आता हूं मैं उस फॉर्मूले पे जो एग्जाम में ऑलरेडी रिपीट हो चुका है, वो एग्जाम में ऑलरेडी रिपीट हो चुका है, एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। एक रिंग के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड है और इसमें करंट आई फ्लो कर रहा है, जल्दी बताओ, जो ऑलरेडी एग्जाम में आ चुका है बेटा। डायरेक्ट फॉर्मूला आपका, दुगुना आधा चार गुना कितना होगा, ये सवाल बनाया गया, पूछा गया है। बनाओ पहले फॉर्मूला बनाओ, mu naught upon four pi into I into theta. Theta कितना है, थीटा है बेटा, अरे कितना बढ़ गया अरे थीटा, 360, टू पाई अपॉन में आर। या तो ऐसे याद रख लो, अगर शॉर्ट करना है चलो मैं आपको बताता हूं, लेकिन फिर इसमें इसका वैल्यू पुट करने में दिक्कत हो जाएगी। लेकिन कुछ जगह आपको ये फॉर्मूला ऐसे लिखा हुआ मिलेगा, कैसे, mu naught I upon two R, लेकिन यहाँ पे आपको म्यू नोट का वैल्यू अलग से पुट करना पड़ेगा। न्यूमेरिकल में ये वैल्यू सही रहेगा आपका। बताओ किसी बच्चे का कोई डाउट, किसी बच्चे का कोई डाउट? यहां से सवाल एग्जाम में पूछा गया, लाइक में कंजूसी हो रही है, अरे नाक कटवा दोगे तुम अपनी है, बेइज्जती करवा दोगे तुम, बोला सर आपकी क्लास में तो लाइक ही नहीं होते हैं, बच्चे पसंद ही नहीं करते आपको, तो ना कमेंट आते मेरी क्लास में, है ना। हाँ और भाई साहब मैं वो, वो पता नहीं वो स्लाइड कहाँ मिस होगी, मैं स्लाइड ढूंढ रहा था, वो स्लाइड मुझे नहीं मिली, है ना। तो स्लाइड पे जाने से पहले ही मैं बता दूं, शाम को पांच बजे, पता है ना आपको, शाम को पांच बजे कितने बच्चों को पता है जरा कमेंट में बताना, है ना। हाँ शाम को पांच बजे एंट्री होने वाली है भाई साहब, बहुत बड़े लेवल पे, दंगल नहीं महादंगल, दंगल नहीं महादंगल, बहुत बड़े लेवल पे, शाम को पांच बजे तैयार हो जाना। वो पता नहीं वो स्लाइड कहाँ पे चली गई यार, वो स्लाइड मिस हो गया है। महादंगल पांच बजे मुकेश सर की मैथ्स की क्लास है, है ना। और फिर सात बजे मेरा कोई अपडेट मिलेगा, वो कहते हैं फिर झूम उठोगे तुम, हैं, जल्दी अपडेट मिल जाएगा तुम्हारे को। बार बार मैं कमेंट देख रहा हूँ सर आपका क्या हुआ, आपने बोला था वीडियो नहीं आया, आ जाएगा मेरा वीडियो, ठीक है। चलो अब एक और सवाल पे आ जाओ, इंटरेस्टिंग सवाल पे आ जाओ। एक इंटरेस्टिंग सवाल क्या है, ये रहा, very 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 most important है। इधर से करंट आई जा रहा है, इधर से करंट आई जा रहा है, तो बताओ अब मैग्नेटिक फील्ड बताओ सेंटर पे। सर बता तो दिया आपने। <laughs> ज़ीरो आएगा बेटा। अगर इस तरीके से करंट इधर से आ रहा है और इस तरीके से बाहर जा रहा है तो इधर करंट गया, इसका मैग्नेटिक फ़ील्ड अंदर, इधर करंट गया, इसका मैग्नेटिक फ़ील्ड बाहर, तो अंदर और बाहर दोनों कैंसिल कर देंगे, टोटल मैग्नेटिक फ़ील्ड आपका ज़ीरो होएगा। ये भी आपका बहुत बड़ा जहर सवाल है, एग्ज़ाम में आ सकता है, एग्ज़ाम में आ सकता है, बहुत बड़ा जहर सवाल आपकी स्क्रीन पर है। बताइए बेटा। ओके, शाबाश, वेरी गुड, बहुत अच्छे सभी बच्चे। शाम को पांच बजे की क्लास में आग लगनी चाहिए, फुल सपोर्ट नजर आना चाहिए। सप्ताह में अगर मुकेश सर की वैसी दो क्लास ही है, वो क्लास लेने के बाद बता देना आप, अगर दो क्लास चाहिए तो इस क्लास में जबरदस्त लेवल पे आग लगा देना, क्योंकि फिर वो खुद चाहेंगे कि ये क्लास मैं जल्दी से लेके आऊं वापस, ठीक है, क्योंकि वही तो है, आपका सपोर्ट नजर आता है। हम भी कहते हैं कि बच्चे चाहते हैं लगाओ क्लास, होगा सो देखा जाएगा, ठीक है। तो फुल सपोर्ट के साथ में आप सभी को आना है। Thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद बेटा। इसका पार्ट टू यानी इसकी दूसरी क्लास हम कल करेंगे, टाइम हो गया है। अगली वाली क्लास मुकेश सर की क्लास आ रही है मैथ्स की, सभी बच्चे पहुंचेंगे। तब तक के लिए सभी को बेटा जय हिंद।